उम शान। दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, हर व्यक्ति हमस्ति जीवन के यंग दिखना चाथाएं, पर्फेक्ट दिखना चाथाएं, लेकिन जैसे हीम अपने शरीर को पर्फेक्ट रखना चाहते हैं, सोची एक ऐसी लाई कि हमारा brain भी बिलकुल young, बिलकुल जवान, बिलकुल perfect हो हमारे सोचने की शक्ती बिलकुल perfect रहे चाहें, कितने भी बुजर्ब हो जाएं सोची दोस्तो, अपने मन में ऐसी स्थिति कि अगर हम बार-बार भूल रहे हैं तो हमको चिंता सताएगी, अगर बार-बार हमको बातें ध्यान नहीं रहती, तो हमको चिंता सताएगी, क्या ऐसा कोई जादोई मन्तर है, जिसके द्वारा हम अपने brain को भी उतना ही young रख सकते हैं, अपने brain की memory power को, अपने brain की पुरानी memories को, अपने brain की decision ability को हम बिल्कुल perfect रख सकते हैं, इसके लिए क्या मन्तर है दोस्तों, इस से शक्ती को कहा जाता है, powerful cognitive reserve, दोस्तों आज मैं आपको बड़ी magical journey पर लेकर चलोगा, अगर आपने इन बातों को सुन लिया, तो आप देखेंगे कि आपकी memory power perfect रहेगी, और जो अनेकों अनेक बिमारियां आती हैं, जिनकों हम कहते हैं कि ये बुजर्ग की बिमारियां हैं, बुढ़ापे की बिमारियां हैं, जैसे Alzheimer's हैं, repeatedly forgetfulness है, बार बार चीजों को भूल जाना है, लोगों को अपने परिवार में पैचानना बंद कर देना है, ऐसी सब बातों को आप काफी हद तक रोक सकेंगे और कंट्रोल कर सकेंगे, दोस्तों, आपको इस यात्रा के बारे में बताता हूँ, आज से करीब 30-40 साल पहले, एक नन्स स्टडी होई थी, दोस्तों, इस नन्स स्टडी में 678 नन्स को लिया गया, उनको regularly 2 decades तक follow किया गया और बाद में, जब उनकी death होई, उनके brain का MRI किया गया, उनके brain को analyze किया दोस्तों, जब उनके brain को further देखा गया, तो उसमें देखा कि उनके brain के अंदर इतने significant damages थे, कि practical life में, उनके अंदर भूलने की बिमारी, जिसको हम dementia कहते हैं, उनके अंदर Alzheimer's की बिमारी जरूर होनी चाहिए थी लेकिन जब उनकी practical life को inspect किया गया, तो देखा गया ऐसा कोई भी symptom उनके अंदर था ही नहीं उनके से काफी लोगों के अंदर, तो लोग हहरान हो गए, कि जहां brain तो इतना poor हो चुका है, वो anatomically, यानि structurally इतना खराब हो चुका है, ऐसे कैसे possible है, कि वो बिमारी जो है, बाहर manifest नहीं कर रही यहां लोगों का दिमाग चलना चलो, यहां लोगों ने उसकी science के अंदर जाना आरंब किया दोस्तों, फिर क्या पाया, कि हमारा brain जो है, वो multiple connections के थूँ काम करता है, जैसे wire होती है ना घर में, उसी प्रकार हमारा brain भी electrical wiring के थूँ काम करता है, और दो wires के बीच में जो connection होता है, उसको synapse केते हैं, यानि जोड केते हैं, वहाँ पर दोस्तों, एक chemical होता है, वो chemical हमारी information को, memory को, हमारी decisions को, एक neuron से दूसे neuron पे पास करता है, लेकिन उम्र के साथ क्या होता है, कि यह जो beach का connection होता है, यह जो media होता है, जो transmitter होता है, इसमें amyloid beta नाम का, कुछ अलग negative पदार्थ जमा होता जाता है, अब दोस्तों, जैसे जैसे पदार्थ जमा होता है, तो क्या होगा, यह chemical उन दोनों connections के बीच में entangles बना देता है, inflammation कर देता है, और उनको destroy करने लग जाता है, अब जैसे उम्र बढ़ती है, यह chemical भी बढ़ता है, हमारी lifestyle कभी इसके उपर बहुत influence होता है, जीवन में अगर chronic stress है, किसी भी प्रकार का chronic stress है, physical है, mental है, social stress है, वो सब प्रकार का तनाव जो है, इस chemical को बढ़ाता है, और यह inflammation cause करके, उन synaptic connections को, उस electrical brain की wiring को कम कर देता है, और specially brain का वो area, जो कि memory area है, जिसको hippocampus कहते हैं, वो बहुत powerful तरीके से effect होता है दोस्तों, इसलिए उम्र के साथ लोगों की जो स्मरण शक्ति है, जो memory power है, वो कम होती जाती है, अब इन नंस के अंदर ऐसा क्या जादू था, रहता है, ऐसा कैसे हो सकता है, तो दोस्तों, लोगों ने और scientist ने, जब इस पर experiments किये, इसको study किया, तो करीब 4-5 ऐसी चीज़े पाईं, जिनको अगर हम अपने जीवन में रोज ले आएंगे, अपने lifestyle में ले आएंगे दोस्तों, तो आप तो ये सोच कर चलिए, कि आपका brain बिल्कुल perfect healthy रहेगा, आपकी याददाश काफी हद तक दोस्तों बढ़िया रहेगी, और ये ऐसी बिमारियां हैं, अल्जाइमर्स वगरा, इनको आप दूर भगा बाएंगे, दोस्तों सबसे पहली चीज़, जो इसको influence करती है, वो है proper need, अब दोस्तों scientist ने ये देखा, कि एक दिन भी अगर हमारी नीन्द proper नहीं है, ये नीन्द proper केवल ये नहीं कि हम कितने घंटे सो रहे हैं, लेकिन quality of need भी बहुत important है, जो हमारे thoughts के साथ linked है, तो अगर एक भी दिन हमारी नीन्द proper नहीं है, तो हमारे brain के अंदर जो connections हैं, उनके बीच में ये protein बढ़ जाता है, और हमारे inflammation हमारे neurons को damage करता है, इसलिए proper need, 6-8 घंटे की नीन्द होना बहुत आवश्चा किया, और वो नीन्द भले कम या जादा भी हो, लेकिन उस नीन्द की quality दोस्तों बहुत बहुत important है, वो superb होनी चाहिए और perfect होनी चाहिए, तो सबसे पहले नीन्द का पूरा ध्यान रखे, दूसरी बात दोस्तों, वो है exercise और व्यायाम, दोस्तों हमें से बहुत सारे लोग हैं, जो की exercise proper तरीके से करते हैं, वो सोचते हैं, ठीक है, चल रहा है, body तो perfect है, जितना खीच पाएंगे, नहीं दोस्तों, science नहीं ये पाया है, कि अगर हम आदे से पौना घंटा रोज वयायाम करते हैं, योगा करते हैं, meditation करते हैं, physical exercises करते हैं, या केवल walking भी करते हैं, nature के अंदर, तो almost one-third risk हमारा इस बिमारी को develop करने के लिए कम हो जाता है, और हमारी memory power दोस्तों, powerful रहती है, हमारे brain के connections में बनते चले जाते हैं, तीसरा दोस्तों, वो है rainbow diet, अब देखिए, नाम देखिए rainbow diet, rainbow यानि रंग बिरंगी diet, दोस्तों, अगर हम रोज अपनी diet के अंदर, विभिन प्रकार के colorful vegetables, अलग-अलग seasonal fruits को include करते हैं, salad की 2 या 3 servings लेते हैं, जिसके अंदर micro nutrients हैं, macro nutrients हैं, flavidons हैं, ये सब चीज़ें उसके अंदर आती हैं दोस्तों, ये हमारे brain के लिए elixir का काम करती है, और हमारी aging कम होती चली जाती है, हमारी memory power दोस्तों, बिलकुल perfect हो जाती हैं, उसको हम लोग maintain कर पाते हैं, science ये बताती है, कि almost 50% decrease amyloid beta के अंदर, वो जो harmful chemical है, वो कम हो जाता है 50% अगर हमारी diet दोस्तों proper है, तो तीसरा step हुआ, rainbow diet, दोस्तों चौथा step क्या होगा, चौथा step है, हमारे जीवन में नई-नई प्रकार की सीखने की कला, science ने ये भी देखा, कि जो लोग केवल एक ही काम रोज नहीं करते, कई बारी हम अपने आपको एक cycle, एक vicious cycle में ढाल लेते हैं, तो नई connections बनते हैं, brain के हमारा backup reserve powerful तरीके से develop होता है और हम लोग अपनी aging को अपनी memory power को बरकरार रख सकते हैं दोस्तों इसलिए अपने आपको कभी भी एक redundant cycle में मचा लिए नई नई प्रकार से नई चीजों को देखना बहुत important है इसको कहते हैं learning new things नई प्रकार के कभी घर के कारे में हाथ बैटाईए कभी नई प्रकार की hobbies को develop करिए कभी कहीं नई जगे घूमने जाईए दोस्तों अगर ऐसी चीज़ें हम करते हैं learning new things ये almost 30 to 40 percent उस harmful chemical को कम कर देता है और दोस्तों पाँचवी चीज़ चो बहुत important है वो है socializing लोगों से मिलना परिवार में एक दूसरों के साथ बैटना उनकी एक दूसरे के प्रती acceptance को लाना understanding को लाना socialize करना friends के साथ outings पे जाना ऐसी चीज़ें जब आप करते हैं ये हमारे brain को healthy रखती हैं और science ये clearly कह चुकी है कि simple and most powerful tool to have a successful and happy life is having good relations एक दूसरे के साथ मिलकर socialize करते हैं दोस्तों रहना और आखरी tool जो हमारी इस मरन शक्ती को powerful तरीके से बढ़ाता है वो है meditation और योग दोस्तों जब हम किसी भी प्रकार की meditation का उपयोग करते हैं वो हमारे brain के harmful chemicals को जो synaptic connections के around होते हैं उसको कम करता है और 10-15 minute की meditation भी हमारे brain के hemisphere में synchrony लाती है और connections को strong करती है newer connections बनाती है तो दोस्तों अपनी memory power को रखने के लिए केवल इन 5-6 बातों को आप ध्यान में रखें daily use करें अपने उस redundant routine से आकर नई चीजों को सीखें नई अच्छी अच्छी colorful diets खाएं नेचर के पास जाएं लोगों के साथ interact करें यही दोस्तों आज हमारे जीवन का मंतर है पुराने जमाने में देखिए लोग घर की माता हैं घर की ladies कैसे एक दूसरे के साथ connect करते थे बाते करते थे एक दूसरे के साथ और essence उसको हम लोग हो चुके हैं दोस्तों हमारे brain की ये ability कि कोई भी task अगर वो पुराने neuron से नहीं कर पा रहा है वो alternate path phase के द्वारा जिसको हम cognitive reserve कहते हैं या जिसको हम कहते हैं नए neuronal connections हैं उसके द्वारा वो bypass करके उस कारे को करा लेता है और memory को interact रखता है इस शक्ती को कहा जाता है cognitive reserve तो दोस्तों अपने cognitive reserve अपने brain के बचत के खाते को बढ़ाने के लिए brain की समरंद शक्ती को शक्ती चाली रखने के लिए इन simple tips का आप उपयोग करें और फिर देखें आपकी याददाश perfect रहेगी आपकी health बिल्कुल perfect रहेगी memory power बिल्कुल wonderful रहेगी और Alzheimer's और stroke और ऐसी बिमारियों से आप काफी हद तक अपने आपको बचा सकते हैं तो आज से ही लग जाईए अप schedule को modify करें अपने परिवार के अंदर सब को ये बात बताईए और energy से एक नई जिंदगी की आरंब करें ओम शांति